तो भाइयों, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं इस वीडियो में। भाइयों एवं बहनों, आप सभी लोग जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। इस वीडियो में हमारी बात होगी यहाँ पर chandigarh वालों के लिए, यानी कि आपका यूनियन टेरिटरी ऑफ india, मतलब india में जो यूनियन टेरिटरी है उनमें से एक chandigarh है। और इसके साथ साथ chandigarh जो है वो punjab और haryana राज्य की राजधानी भी है। तो आपको ये मैं पहले इसलिए क्लियर कर रहा हूँ, आपको एक एग्जैक्ट पता लगे कि किस लोकेशन पर आप जॉब निकाली गई है। आपको बताना चाहूँगा डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, यानी कि एक शिक्षा के क्षेत्र में आपकी chandigarh के अंदर जॉब निकाल दी गई है, जो कि गवर्नमेंट की तरफ से निकाली गई है। अगर हम बात करें यहाँ पर तो जो chandigarh जगह है ना दोस्तों, जो punjab और haryana का कैपिटल है chandigarh, तो इस जगह पर दोस्तों आपका स्कूल्स जो भी हैं उसके अंदर यहाँ पर अलग-अलग टीचर्स के लिए recruitment pgt की पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की निकाली गई है। मैं आपको सारा कुछ क्लियर करना चाहूँगा इस वीडियो में, बताना चाहूँगा कि इसके recruitment में एलिजिबिलिटी, क्वालिफिकेशन, एज लिमिट और सैलरी, क्या काम करना होगा, कब से कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, मतलब उसका डेट्स क्या रहेंगे, एक एक चीज़ दोस्तों आपको इस वीडियो में बता दूंगा, क्लियर कर दूंगा, जिससे कि आप बिना कुछ सोचे निश्चिंत होके इस जॉब पर अप्लाई कर पाएँ। मैं बत-, बताना चाहूँगा ये गवर्नमेंट जॉब होगी। यहाँ पर chemistry, biology, maths और भी अल-, अन्य काफ़ी ऐसे सब्जेक्ट है जिसके ऊपर जॉब निकाली गई टीचर्स के लिए। यानी कि आपको बता दूं कि chandigarh के अंदर स्कूल जितने भी हैं, स्पेशली गवर्नमेंट स्कूल, तो वहाँ पर आपकी, अ, जो भी आपका ऑटोनॉमस बॉडी है, जो भी recruitment कराएगा वो उनके द्वारा ये recruitment निकाली गई है आपकी 98 वैकेंसी पर। मैं आपको बता दूं कि 98 टोटल वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, यानी कि 98 लोगों की जॉब रहेगी यहाँ पर। आप समझ लीजिए 98 लोगों की वैकेंसी निकाली गई है टोटल। इतने लोगों को जॉब दे रही है chandigarh का ऑटोनॉमस बॉडी, जो कि Education Department में दे रही है पीजीटीज़ को। उसके बारे में आपको सब बता दूंगा अगर आप बात जानना चाहें। सबसे पहले तो सबसे पहला क्वेश्चन यही उठता है वीडियो के अंदर कि, अ, चलो chandigarh में जॉब है, समझ आ गया, क्या ये chandigarh की जॉब मैं अगर haryana से हूँ या मैं अगर kerala कर्नाटका से हूँ, आंध्र प्रदेश से हूँ, मेघालय मणिपुर जैसी जगहों से हूँ, तो क्या मेरे लिए ये जॉब है या नहीं? तो मैं आपको क्लियर कर दूँ ये आपके लिए जॉब होगी या नहीं, वो मैं notification में बताऊँगा, तो आप वीडियो में बने रहेंगे तो आपको उसमें पता लग जाएगा। तो वहाँ से आपको समझ आएगा कि आपके लिए जॉब है या नहीं। स्पेशली chandigarh वाले लोगों के लिए तो ये जॉब है ही। सबसे पहले ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट होगा जहाँ से आप अप्लाई करेंगे। recruitment सेक्शन में notification है यहाँ पर, और सर्कुलर में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये वाला जो notification आपको दिख रहा है दोस्तों, ये pgt का ही है और इसमें आपको अप्लाई करना हो, जो भी एलिजिबल हो अप्लाई कर सकता है। हम चलते हैं notification की तरफ।
ये आपका notification है। बात करें इसको सत्रह अक्टूबर को रिलीज़ करा गया है। जैसे कि अगर बात करें एक हफ्ता हो चुका है notification को यहाँ पर वेबसाइट पर डाले हुए। ये chandigarh की तरफ से निकाला गया है। इसमें आपका recruitment notice for post of lecturer, यानी pgt होते हैं जो हमारे lecturer, जो लेक्चर्स लेते हैं स्कूल के अंदर, उनकी होगी ये वैकेंसी। ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे और आप फिजिकल मोड में फॉर्म मत भरना, जैसे कि आपको कोई फॉर्म अवेलेबल करा रहा है तो उसके बिहाफ पर उस पर बिलीव करके फॉर्म में अप्लाई ना करें। फॉर्म के डेट्स कुछ ऐसे रहेंगे कि आज से यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से फॉर्म चालू हो गए हैं और इसमें सोलह नवंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे। बात करें फ़ीस की, अब मान लीजिए किसी कैंडिडेट ने फॉर्म सारा भर दिया, फ़ीस सबमिट नहीं करी, तो उसको फोर डेज़ एक्स्ट्रा और मिलेंगे, यानी कि वो बीस नवंबर तक फॉर्म की फ़ीस भी सबमिट कर देगा। और ये सारे प्रोसेस रहेंगे। 98 टोटल vacancy's रहेंगी। बात करते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए हैं। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो अप्लाई कर देना। बायोलॉजी में पाँच वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, पाँच में से जनरल को तीन दी हैं और अनुसूचित जाति को एक, ओबीसी अदर बैकवर्ड कास्ट को भी एक दी है, ईडब्ल्यूएस को हैगी होगी नहीं यहाँ पे। बात करें डिसेबिलिटी वाले की, जो जो डिसेबल कैंडिडेट होता है वो कोई ना कोई किसी ना किसी जाति से तो आता ही है, तो डिसेबिलिटी में जो एक वैकेंसी डाली गई है वो ओ एच की डाली गई है, या तो वो डिसेबिलिटी से ले ले या वो अपनी कैटेगरी से ले ले, वो उसके ऊपर डिपेंड रहेगा कैंडिडेट के ऊपर। ई एस एम हो जाता है आपका एक्स सर्विसमैन। एक्स सर्विसमैन क्या होता है भाई? एक्स सर्विसमैन होता है ऐसे लोग जो नेवी आर्मी फोर्सेस में काम कर चुके हैं, लेकिन अब वो यहाँ पर आ रहे हैं pgt में अप्लाई करने के लिए, तो उनके लिए भी एक वैकेंसी रहेगी chemistry टीचर में। और टोटल छः वैकेंसियाँ हैं chemistry टीचर्स या लेक्चर्स lecturer के लिए, जिसमें जनरल को तीन दी गई हैं और एस सी एस टी और एस सी एस सी और ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस को एक एक दी गई हैं। अब बात करें अनुसूचित जनजातियों का क्या होगा। एस टी की तो आपने यहाँ पे दी नहीं, तो एस टी अगर वहाँ पे होंगे, अगर वहाँ पे अनुसूचित जनजाति भी है chandigarh में, तो वो लोग जनरल के तौर पर अप्लाई कर दें, क्योंकि अगर उनका यहाँ पर वो एक्चुअल यहाँ पर उनका अलग से कॉलम नहीं डाला गया है। नेक्स्ट बात करता हूँ इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स में दो vacancy's हैं और इंग्लिश टीचर चाहिए तेईस और ज्योग्राफी के तीन चाहिए, हिंदी के दस चाहिए, हिस्ट्री के चार चाहिए, होम साइंस के तीन चाहिए और मैथमेटिक्स के चार चाहिए। आप कैटेगरी वाइज इसको पूरा समझ लेना। 98 vacancy's हैं टोटल और यहाँ पर आप देख सकते हैं सोलह तरह के विषय रहेंगे जिसमें आप पढ़ाने वाले हैं chandigarh के स्कूल्स के अंदर। अब मैं नेक्स्ट आगे बात करता हूँ यहाँ पर पे स्केल की। भाई सैलरी जानने का हमें बहुत अंदर से अंदर से लगता है, भाई सैलरी बताओ सबसे पहले। तो सैलरी आपकी रहेगी नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये तक मिलेंगे आपको। अगर आप एक्चुअल आइडिया लगाना चाहें तो पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार आप मान सकते हैं पर मंथ स्टार्टिंग में मिल रहे होंगे। पच्चीस हज़ार आप लेके चलिए और दूसरा बीस पच्चीस हज़ार मान सकते हैं इसको, और इसमें प्लस आपको चार हज़ार आठ सौ रुपये अलग से मिलेंगे, ये सैलरी के अलग रहेगा।
Finance department account, accounts branch. तो आप समझ गए होंगे ये आपको सैलरी रहेगा। फॉर्म का मैंने डेट्स आपको बता दिए हैं कब तक भरेंगे। याद रखिएगा कि 16 नवंबर के आप शाम के 5 बजे तक फॉर्म भर सकते हैं, जो कि उसमें हज़ार रुपये फॉर्म का फीस रहेगा, जो कि वापस नहीं मिलेगा। अनुसूचित जातियों को पाँच सौ रुपये देने हैं, मतलब रिजर्व कैटेगरी वाले आधे पैसे देंगे और अनरिजर्व वाले पूरे पैसे हज़ार रुपये देने वाले हैं। ये क्लियर हो रहा है सबको। दूसरा, यहाँ पर फीस पेमेंट के लिए चार दिन और एक्स्ट्रा दिए गए हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, उसमें भी बीस नवंबर के दोपहर के दो बजे तक का समय है। मतलब आप समझ सकते हैं कि बीस अक्टूबर, बीस नवंबर का दिन भी पूरा इंक्लूड नहीं करा है। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट लिया जाएगा, उसके बेस पर आपका सिलेक्शन होगा। उसमें जैसे आपके मार्क्स आते हैं, 150 नंबर का पेपर है, उसमें से आपको 40 प्रतिशत मार्क प्रतिशत मार्क्स लाने हैं इसको पास करने के लिए। जो भी पास कर लेंगे उसमें से टॉप के रैंकिंग के जो कैंडिडेट रहेंगे उनमें से 98 को जॉब मिल जाएगी। बात करते हैं 150 मार्क्स का पेपर है, यानी आप अगर 60 से ऊपर नंबर लाएंगे तो आपको ये जॉब मिलेगी। और इंटरव्यू यहाँ नहीं हो रहा है कोई भी, ये क्योंकि इंटरव्यू का रहता है तो मैं आपको बता दूं इंटरव्यू नहीं होगा। vacancy's में अगर कोई चेंज आता है तो chandigarh का Education Department चेंज करेगा, तो वो मैं आपको क्लियर कर दूंगा जब भी अपडेट आएगा। चलिए आगे बढ़ लेते हैं यहाँ पे। अब आप ये समझिए, जैसे कि यहाँ पर लिखा है, जैसे मैंने जो आपको वैकेंसी बताई थी वही सेम टेबल यहाँ पर दोबारा दिया गया। आप ऊपर देखेंगे यहाँ पे पहले भी टेबल दिया था, वही टेबल उठाकर दोबारा डाला है नीचे को। और फिर इसमें क्या बोला है, पे स्केल वही सेम बताया गया। देखिए दो बार एक ही सेम चीज़ डाल दी गई है। अगर मैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर एकेडमिक स्ट्रीम, स्ट्रीम यानी कि आपका जैसे मान लीजिए पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री चाहिए होगा सबके in the relevant subject. Relevant subject क्या होता है, मान लीजिए आप chemistry में अप्लाई कर रहे हैं chemistry सब्जेक्ट के टीचर के लिए, तो आपके पास chemistry का डिग्री होना चाहिए। chemistry सब्जेक्ट मतलब आपने जो भी डिग्री करी, सपोज मानिए आपने bsc करी तो bsc chemistry होगा तो ठीक रहेगा, या bsc आपका पीसीएम रहेगा तो भी ठीक रहेगा, लेकिन chemistry उसमें सब्जेक्ट होना चाहिए। उस पूरे डिग्री के थ्रू आउट द डिग्री आपका वो सब्जेक्ट होना चाहिए। फिफ्टी परसेंट मार्क्स कम से कम चाहिए और किसी भी यूनिवर्सिटी का हो सकता है। या और साथ में बैचलर यानी बीएड का डिग्री भी चाहिए होगा, जो कि एन सी टी यानी कि national council of teaching education, ये आपका नेशनल कंडक्टिंग नेशनल एक काउंसिल बनाया गया है। अगर बात करें टीचर्स की recruitment में, आपको इसके, इसके ऑर्गेनाइज द्वारा मतलब एन सी टी ई के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड किसी भी यूनिवर्सिटी से आप अगर बैच बीएड करेंगे तो वही मान्य करा जाता है टीचर्स की जॉब के लिए, जिसमें पैंतालीस परसेंट मार्क्स कम से कम चाहिए आपको इसके अंदर।
जो कि आपका रेलेवेंट टीचिंग सब्जेक्ट यानी केमिस्ट्री में अप्लाई कर रहे हैं तो केमिस्ट्री का रहेगा। अब आपको बताना चाहूँगा, या फिर आपका दो साल का इंटीग्रेटेड एमएससी एमएससी एड यानी बीएड और एमएससी इंक्लूड होकर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा कोर्स इंटीग्रेटेड करा हुआ होगा साइंस सब्जेक्ट के अंदर with at least fifty percent marks के साथ। अब ये आपको बताना चाहता हूँ, ये आपका ए और बी के अंदर ऑप्शन रहेगा, इसमें आपकी मर्जी है, आपने जो भी क्वालिफिकेशन करी हुई हो। फिजिकल एजुकेशन ये रहेगी, फिजिकल एजुकेशन टीचर में अप्लाई करने के लिए। एकेडमिक स्ट्रीम हो जाता है chemistry, biology और आपके जो है इकोनॉमिक्स, ये आपके एकेडमिक सब्जेक्ट्स होते हैं। फिजिकल एजुकेशन एकेडमिक में नहीं होता, उसमें आपका master of arts in physical education पचास प्रतिशत मार्क्स के साथ पास रहेगा कैंडिडेट। बीएड करा हुआ भी पैंतालीस प्रतिशत के साथ वो अप्लाई करेगा। किसी ने mp एड करी हो, mp एड क्या हो जाता है? mp एड होता है भाई मास्टर इन फिजिकल एजुकेशन, उसको mp एड कहा जाता है। वो सिर्फ वो भी कराया उसने तो वो भी अप्लाई कर सकेगा। चलिए नीचे थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन और एग्जामिनेशन स्कीम क्या होने वाली है, तो जो 150 मार्क्स का पेपर होगा वो उसमें दो पार्ट रहेंगे, पार्ट वन मतलब पार्ट ए बी दो तरह से रहेगा, और ये आपका एक शिफ्ट में भी हो सकता है, एक से ज़्यादा शिफ्ट में भी हो सकता है। आपको हर पार्ट में अलग अलग सेपरेटली 40% मार्क्स लाने हैं। मतलब अगर बात करें यहाँ पर एमसीक्यू में एग्जाम रहेगा, 150 क्वेश्चन है, 150 मार्क्स का पेपर है, यानी हर क्वेश्चन एक एक नंबर का हो गया। और पहला वाला जो ए पार्ट रहेगा वो वन फिफ्टी मिनट, उसमें आपको 50 मिनट्स दी जाएंगे और वो एक ही शिफ्ट में कंडक्ट हो जाएगा। पार्ट बी जो रहेगा वो 100 मिनट्स में आपको करना है। वो बात करें पार्ट ए जो है वो आपका 50 क्वेश्चन एक्वायर कर रहा है और 50 मार्क्स ला रहा है, यानी आप देखिए अगर पार्ट वन में आप 50 में से 40% मार्क्स यानी 20 से ऊपर लाएंगे और पार्ट बी में आप 100 में से 40% यानी कि 40 मार्क्स लाएंगे। ये अलग अलग से लाने हैं दोस्तों, separately for the qualifying nature, मतलब कि आपको पास करने के लिए लाने होंगे जिससे कि आपको ये जॉब मिल जाए। Suppose general and general awareness और रीजनिंग से 12 क्वेश्चन डाल रहे हैं यहाँ पे क्वेश्चन पेपर में। इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में हम 12 क्वेश्चन डाल देंगे यहाँ पे, ये एजुकेशन बोर्ड कह रहा है। दूसरा अर्थमेटिकल और न्यूमेरिकल एबिलिटी में भी 12 क्वेश्चन डाले जा रहे हैं। टेस्ट ऑफ इंग्लिश, हिंदी और पंजाबी लैंग्वेजेस के तौर पर 12 क्वेश्चन डाले, 14 क्वेश्चन डाले जाएंगे, जिसके अंदर इंग्लिश कॉम्प्रहेंशन से 5 रहेंगे, हिंदी से 5 रहेंगे और पंजाबी से 4 रहेंगे। पंजाबी आपको आनी चाहिए क्योंकि chandigarh में ऑफिशियल मतलब जनरली पंजाबी लैंग्वेज बोली जाती है, chandigarh जगह है जो, तो इसमें पंजाबी लैंग्वेज के कॉम्प्रहेंशन जो रहेगा ना वो आपका 4 क्वेश्चन एक्वायर करेगा। ज़्यादा नहीं तो अगर जिसको नहीं आती, जो दूसरे मान लीजिए जिसको नहीं आती है सही से, तो वो लोग इसमें आप थोड़ा एक्चुअल में इसमें आप अपना एक्सपीरियंस कर सकते हैं, इसमें थोड़ा प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि 4 क्वेश्चन भी एक 4 नंबर आपको दिलाएंगे। हो सकता है पंजाबी आपको ना आए, कोई बात नहीं, उसको छोड़ दीजिए, बाकी पैटर्न पर ध्यान दे लीजिए।
बाकी आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक यानी कि chemistry सब्जेक्ट की पोस्ट के लिए chemistry का ही आपका एग्जाम आएगा जो कि 100 क्वेश्चन लाएगा, पूरे पूरे के पूरे 100 क्वेश्चन chemistry सब्जेक्ट से रहेंगे for the for the teaching post of chemistry subject. Suppose if you are applying for the post of mathematics professor and the mathematics lecturer, तो आपको मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के लिए ही उसमें आपको 100 क्वेश्चन मिलेंगे। ये बात क्लियर हो जानी चाहिए दोस्तों, इसमें कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग 0.25 रहेगी, यानी कि एक नंबर मिलेगा सही करने पर, गलत करने पर 0.25 मार्क्स काट लिया जाएगा, जो कि हम गलत करेंगे अगर आप आंसर्स तो हम उसमें से काट लेंगे। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन जो पार्ट बी का रहेगा वो फिजिक्स, chemistry, biology, ये सारे आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक होने वाले हैं पार्ट बी में। बाकी पेपर जो कॉमन है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगा, आपको किसी एक लैंग्वेज में उस पेपर को पूरा करना है। सिलेक्शन प्रोसीजर जैसा मैंने आपको बताया दोस्तों, ये एग्जाम हो जाएगा, इसके बाद जो लोग पास कर लेंगे उनको जॉब मिलेगी, जो नहीं करेंगे उनको नहीं मिलेगी। पास में भी जो लोग हायर में आ रहे होंगे मेरिट वाइज उनको मिलेगी। तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं। यहाँ पे एज लिमिट ट्वेंटी फर्स्ट से लेके थर्टी सेवन के बीच में 1 जनवरी 2023 को जो लोग 21 के हुए थे या 37 से कम थे तो फॉर्म भर देंगे। जो लोग 1 जनवरी 2023 से पहले ही 37 के हो गए फॉर्म नहीं भरेंगे। मान लीजिए अभी करेंटली 37 साल के हैं, या मतलब मान लीजिए वो लोग 37 साल के अब आगे होने वाले हैं, या फिर वो 1 जनवरी के बाद हुए हैं 37 साल के, तो फॉर्म भर देंगे। मेरा कहने का मतलब ये है, मान लीजिए आप मार्च 23 में या फिर अप्रैल 23 में जाके सैंतीस साल के हुए तो आप फॉर्म भर सकेंगे, क्योंकि आप 1 जनवरी 2023 को नहीं हुए थे 37 साल के, आप उसके बाद हुए हैं, इस वजह से आप भी एलिजिबल हैं। चलिए बाकी पॉइंट आप रीड कर लेना, दूसरा मैं आगे चलता हूँ इसके अंदर। स्केड्यूल मैंने आपको फॉर्म के डेट्स बताए हैं। अगर बात करें यहाँ पर, यहाँ पर एक अलग से लिस्ट आएगी दोस्तों कि किसका फॉर्म एक्चुअल में सबमिट हुआ है। ये आपको क्लैरिफिकेशन देने के लिए कि भाई आपका फॉर्म सबमिट हुआ है एक्चुअल में। जैसे मान लीजिए कोई रोहन नाम का और साहिल नाम का और जगमोहन नाम के लोग तीन कैंडिडेट हैं। अब इनमें से रोहन और जगमोहन का ही फॉर्म सबमिट हुआ है, ये कहाँ से पता लगेगा? लिस्ट देख के पता लगेगा, जो कि 30 नवंबर को आएगी। मान लीजिए तीसरा कैंडिडेट था उसका नाम नहीं मिलेगा लिस्ट में, क्योंकि उसका उसका फॉर्म सबमिट एक्चुअल में नहीं हुआ है। वो होंगे उसके अलग अलग कारण, तो वो आपको यहाँ से पता लगेगा।
अब बात करते हैं यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर जो रहेगा रिटन एग्जाम का, वो आपके एडमिट कार्ड पर लिखा होगा कि कहाँ है, और आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे जो है एक एंड ए, एक से डेढ़ घंटा पहले आप पहुँच पहुँच जाइएगा एग्जाम सेंटर पे अपना एग्जाम देने। बोला गया प्योरली मेरिट बेस पर होगा, रिटन टेस्ट के एग्जाम के नंबर के बेस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। अभी कैंडिडेट के मन में ये डाउट डाउट रहेगा, भाई हमें आपने सब कुछ बता दिया, एग्जाम जो आएगा उसमें सिलेबस जो है वो क्या है, तो सिलेबस जैसे ही आता है आपको बता दिया जाएगा। लेटर ऑन लिखा है यानी अभी नहीं आया है सिलेबस, इसको आप यहाँ से देख सकते हैं। सिलेबस आते ही अपडेट हो जाएगा आपको। सिलेबस अगर लेवल की बात करें तो उसका लेवल जो रहेगा वो पोस्ट ग्रेजुएट लेवल का होगा सिलेबस, हार्डनेस के का अकॉर्डिंग। पूरा notification डिस्कस कर दिया गया है। अब चलते हैं हम अप्लाई करने की तरफ। ये आपका अप्लाई करने का होगा। यहाँ पर आपको applicant application for the post of, यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे बायोलॉजी या किस पे अप्लाई कर रहे हैं। सपोज मानिए मैं चाह रहा हूँ कि मेरे को बनना है होम साइंस का टीचर के तौर पर अप्लाई करना है, तो मैं यहाँ पे अपना नाम डालूंगा। फिर ऐसे करके जो भी कुछ होगा ना दोस्तों ये सब डाल दूंगा, डेट ऑफ बर्थ सारा कुछ डाल दूंगा, और इस तरीके से मैं इसमें जो है रजिस्ट्रेशन करूँगा। ये रजिस्ट्रेशन होगा, इसके बाद आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो आप समझ रहे होंगे ये पूरा प्रोसेस है। मैंने लिंक सारे डाल दिए, वहाँ से जाइए अप्लाई कर दीजिए इस जॉब पर जो भी एलिजिबल हो रहा है। बात करें दूसरे राज्य के कैंडिडेट के लिए तो यहाँ पर ऑल इंडिया जॉब है ये, यहाँ पर क्योंकि इसमें क्लियर लिखा है कि ये जो इनवाइट करे गए हैं एलिजिबल कैंडिडेट से। अब मान लीजिए किसी कैंडिडेट ने india में किसी दूसरे जगह से, यूनिवर्सिटी से कहीं से अपना पोस्ट ग्रेजुएशन करा, बीएड करा, तो वो भी अप्लाई कर सकता है, क्योंकि ये गवर्नमेंट जॉब है और ये जो आपका ऑटोनोमस बॉडी है, यानी कि जो आपका chandigarh के शासन को संभाल रहे हैं उनके द्वारा निकाला गया है। तो बताना चाहूँगा तो ये जॉब ऑल इंडिया लेवल की है। तो ये आप यहाँ से समझ गए होंगे, ऑल इंडिया जॉब है। इसमें आप kerala, कर्नाटका, तेलंगाना जैसी जगहों से भी फॉर्म भर सकते हैं और इसको जॉब को ले सकते हैं। कोई भी डाउट रह गया हो कमेंट में कर देना। साथ में इस वीडियो इस वीडियो को पूरे देश भर तक फैला दीजिए, पूरे india में जहाँ तक भी फैलाया जा सके फैलाएं इस वीडियो को, लोगों को बताएं chandigarh में टीचर्स की जॉब आ चुकी है। तो मिलेंगे आपसे नए टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।